Hi guys, welcome to my channel Amit blog. आज हम देख रहे हैं कि जो SAFF championship twenty twenty three है, South Asian Federation of football, उसका जो इनागुरल मैच है वो स्टार्ट हो रहा है आज। और पहला जो मैच है वो होगा कुवैत और नेपाल के बीच में, और जो दूसरा मैच है वो होगा indianfootball एसोसिएशन और पाकिस, पाकिस्तान के बीच में। तो जैसे हम बोलेंगे कि साफ के बारे में अगर हमको जानकारी चाहिए तो साउथ एशियन कंट्री जो सब है वही सब कंट्री खेलते हैं साफ चैम्पियनशिप। जैसे इस बार आपको देखने मिलेगा कि साफ में खूबी एक बड़ा वाला चेंजेस आया है। जैसे आपको ऑफिशियल ड्रॉ हुआ था उसमें ग्रुप ए में आपको india, कुवैत, नेपाल और पाकिस्तान मिलेंगे, और ग्रुप बी में लेबनान, मालदीव्स, भूटान और बांग्लादेश मिलेगा। इस कंपटीशन बहुत टफ होगा। जैसे आप बोल सकते हैं कि Lebanon is one of the best team you can say, लेकिन इस बार जो इंटरकॉन्टिनेंटल कप हुआ था india से फाइनल में दो शून्य से हार के लेबनान का जो रैंकिंग है वो आपका नाइन्टी एट से नाइन्टी नाइन हो गया था। लेकिन india का रैंकिंग जो है पहले था हंड्रेड सिक्स, हंड्रेड सिक्स से आपका नाइन्टी एट हो गया है। तो मतलब जो हम बोल सकते हैं कि india का जो मेंटल कंडीशन है प्लेयर्स लोग का बहुत स्ट्रांग हो गया है, क्योंकि आठ नौ पोजीशन ऊपर नीचे ऊपर हो गया हंड्रेड सिक्स से नाइन्टी एट। तो पहला जो मैच हुआ था इंटरकॉन्टिनेंटल कप वो आपका हुआ था कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में। और ये देखिए आपका पाकिस्तान का जो टीम है उन लोगों को वीज़ा नहीं मिल रहा है। पहले जैसे न्यूज़ में आया था कि पहले छः प्लेयर्स को वीज़ा मिल गया था और वो लोग आ रहे थे india, लेकिन उसके बाद कंफर्म हुआ कि दूसरा जितना सारा लोग है प्लेयर्स लोग वो लोग भी आ रहे हैं। तो ये फाइनल है कि india वर्सेस पाकिस्तान मैच आज जो है वो होगा। और जैसे आप बोल सकते हैं कि जो india और पाकिस्तान के बीच में जो मैच हो रहा है बहुत अच्छा होगा, और हम एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि india टू जीरो से जीतेगा मैच को। आ, लेकिन football में तो आप कुछ बोल नहीं सकते। जैसे आपको आपने देखा कुछ दिन पहले pakistanfootball टीम में इंग्लैंड का जो अंडर नाइनटीन प्लेयर थे, इंग्लैंड का कैप्टन थे, पाकिस्तान टीम ज्वाइन किया, तो खूब खूब एक स्ट्रॉन्ग टीम होगा पाकिस्तान का भी और india का भी। जैसे india अभी अभी इंटरकॉन्टिनेंटल कप जीत के आया तो उनका भी मनोबल थोड़ा ज़्यादा होगा। और आपको जो कॉन्फ्रेंस हुआ था कोच लोग का इंटरकॉन्टिनेंटल कप के बाद में साफ चैम्पियनशिप के कोच स्टाइमा काइगोर ने बोला था कि we are very proud that our how our team has performed in Intercontinental Cup. और जैसे आप देखेंगे रैंकिंग के बात करेंगे तो आपको पाकिस्तान का जो नेशनल टीम है वो rank one ninety five, means you can say that खूब इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया। जैसे उनका लास्ट मैच था Pakistan versus Kenya, friendly match था, इंटरनेशनल फ्रेंडली, केनिया ने एक शून्य से जीत गया था पाकिस्तान से। और कोच स्टाइमा काइगोर भी बहुत खुश है कि जैसे टीम परफॉर्म कर रहा है। और अगर हम हेड टू हेड देखेंगे तो india ने पाकिस्तान के खिलाफ अट्ठाईस मैच खेला, जिससे पंद्रह जीता और चार मैच हार गया, उससे नौ मैच भी ड्रॉ हुआ और कुल मिला के उनतीस गोल स्कोर हुआ। और जो लास्ट मीट था india ने तीन एक से पाकिस्तान से जीता था साफ कप दो हज़ार अठारह में। अगर आप टीम के बारे में बोलेंगे तो प्लेइंग इलेवन में आपको जैसे इधर दिख रहा है कि गुरप्रीत है आपका गोलकीपिंग, गोलकीपिंग में आपको आज अमरिंदर मिलेगा और अनवर जिंघान डिफेंडिंग में मिलेगा और आकाश मिश्रा मिलेगा और निखिल थापा, साहल छांगते, फॉरवर्ड में आपको आशिक, लिस्टन छेत्री, लिस्टन आपको जिक्सन के प्लेस में मिलेगा। जैसे कोच स्टाइमा काइगर ने प्रेस मीटिंग प्रेस मीट में बोला था कि we are trying to make a team that will win all the matches further in future. तो आपको अमरिंदर आज देखने मिलेगा। जैसे पहले मैच हुआ था साफ का, आज कुवैत ने तीन एक गोल से नेपाल को हराया था, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच रहा पहला मैच। तो फिर रात में देखेंगे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। जय जगन्नाथ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हुआ होगा तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिए। और जितना सारा football मैच होगा फ्यूचर में सबका आपको प्रेडिक्शन मिल जाएगा और टीम भी मिल जाएगा।